हमें होप नहीं छोड़नी चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए, सजेशन देना चाहिए, क्रिटिसाइज भी करना चाहिए और सोल्यूशन पे भी जाना चाहिए। लास्ट टू इयर्स में अगर देखें हमारे बहुत सारे प्लेयर्स टेस्ट मैचेस के चेंज हो गए। हमने अपनी मर्जी से आउट ऑफ फॉर्म थे, ऐसा नहीं था आउट ऑफ फॉर्म थे, हमने अपनी मर्जी से अजहर अली को बोला यार बस थैंक यू वेरी मच। नहीं समझता कि उनको टेक्निकल या टैक्टिकल कोई प्रॉब्लम है, उनका मेंटली प्रेशर इतना ज़्यादा हो गया है ना कि जिसकी वजह से उनसे परफॉर्म नहीं हो पा रहा।
Pakistan cricket at its best. One minute down, next minute up.
Everybody for joining me once again. Saj Sadiq here for PakPassion website. Uh, आज का guest is a, uh, a very well-known, famous former Pakistan cricketer. He's a former Pakistan captain. He played 37 Test matches, 166 ODIs also. He's had roles for the Pakistan Cricket Board. He's worked as a coach. He's worked as a chief selector for the PCB. He's worked for the Afghanistan Cricket Board, batting coach, head coach there. And these days he's a um, very popular television pundit. And, um, you know, he's the, I think the voice of reason when it comes to uh, Pakistan cricket, the one and only Rashid Latif. Rashid bhai, Assalamu alaikum.
वालेकुम सहज, क्या हाल है? खैरियत से? ठीक है, thank you, thank you very much यार।
सब कुछ ठीक है राशिद भाई, सब कुछ ठीक है, लेकिन Pakistan cricket का हाल नहीं ठीक।
हाँ, थोड़ा सुनने में आ रहा है कि आजकल आजकल आईसीयू में
<laughs> राशिद भाई, आईसीयू में है तो रिकवरी कैसे होगी? How can we resurrect Pakistan cricket?
प्रोफेशनल डॉक्टर्स चाहिए होंगे इसके लिए, शौकीन लोग नहीं। शौकिया होते हैं ना कि लिटा के फिर आप ऑपरेट करते हैं आप। प्रोफेशनल टेक्निकल साउंड पीपल चाहिए इसको चलाने के लिए, फाइनेंशियली भी और वैसे भी, फिजिकली भी, ट्रेनर्स, बहुत सारी चीज़ें हैं। आप देखते हैं हमारे यहाँ जो बहुत सारी प्रॉब्लम नज़र आ रही हैं, चाहे वो ग्राउंड के अंदर है या ग्राउंड के बाहर है या आ, कुछ भी। कभी जब खराब होता है सब कुछ खराब लग रहा होता है, लेकिन हमें होप नहीं छोड़नी चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए, सजेशन देना चाहिए, क्रिटिसाइज भी करना चाहिए और सोल्यूशन पे भी जाना चाहिए।
राशिद भाई, 2-0 home to Bangladesh, ये तो one of the lowest points in uh, Pakistan cricket, isn't it?
लेकिन highest point of Bangladesh cricket
जी नहीं, उसको they deserve credit Rashid भाई, लेकिन फोकसिंग ऑन पाकिस्तान, uh, देखो हम we were outplayed.
यार
लोग कह सकते कि अनलकी थे या वेदर की, but we were absolutely outplayed in both test matches.
आउट बिल्कुल जब फर्स्ट टेस्ट हो रहा था हम शो भी कर रहे थे, हमने कहा तो पहला टेस्ट तो हार गए, हार जाएंगे। मुझे सेकंड टेस्ट भी लग रहा है कि हम जीत नहीं पाएंगे। हमारे प्रिपरेशन शायद ठीक नहीं थी, हमारे बैटिंग कोलैप्स कर रही है अभी से नहीं, और हमारी बॉलिंग एक स्पेल ठीक होता है, एक सेशन ठीक होता है, उसके बाद वापस नहीं आ पाते, लंबी पार्टनरशिप करवा देते हैं। फिटनेस लेवल, स्टेमिना, पेस, हर चीज़ लैक कर गई। स्पिनर स्पिन डिपार्टमेंट में आते हैं, उनकी भी ब्रेक नहीं हो रही, स्पिन नहीं हो रही, लगातार एक विद इन द स्टम्प बॉल नहीं कर पा रहे। और फिर हम बैटिंग में आते हैं, ओपनिंग पार्टनरशिप नहीं लग रही, फाउंडेशन नहीं बन रही, मिडिल ऑर्डर क्लफ कर जाती है, Babar Azam का फॉर्म में ना होना, तो एक साथ चीज़ें एक साथ चल रही है और जो कि नहीं चलनी चाहिए थी। फिर बोर्ड चेंज होते हैं हमारे, चेंज होते हैं, फिर उसके सरबराह चेंज होते हैं। वर्ल्ड कप में वहाब रियाज थे, उससे पहले हफीज थे, उससे पहले सकलैन थे, मिकी आर्थर थे, बहुत सारी चीज़ें चेंज होती रही। Shahid Afridi as chief selector, Haroon Rashid, Mohammad Wasim, Inzamam ul Haq, Wahab Wahab Riaz, अभी यूसुफ, विद इन टू ईयर्स सब कुछ चेंज हो गया, सबको आजमा लिया। तो सब कुछ रखें, चेंज करें। मेरा मशवरा यही था कि टीम चेंज मत करो, test match specially. Last two years में अगर देखें हमारे बहुत सारे प्लेयर्स टेस्ट मैचेस के चेंज हो गए। हमने अपनी मर्जी से आउट ऑफ फॉर्म थे, ऐसा नहीं था आउट ऑफ फॉर्म थे, हमने अपनी मर्जी से अजहर अली को बोला यार बस थैंक यू वेरी मच. शायद वो गलत टाइम था, थोड़ा सा और जा सकते थे हम अजहर अली के साथ। हमने टाइम परफॉर्मेंस, ये नहीं बोला परफॉर्मेंस उनकी अच्छी थी बुरी थी, ज़रूरत थी उनकी। अचानक से नया प्लेयर आके शायद वो सेटल नहीं हो सका। Asad Shafiq 77 टेस्ट मैच वो चीफ सिलेक्शन में आ गए, उनका भी टाइम ऐसा था कि वो खेल सकते थे, छः आठ महीने खेलते, इनको तब्दील करते, इनकी रिप्लेसमेंट लेके। इसके अलावा अगर हम देखते हैं कि फवाद आलम, ये सारे, ये मैं बोलूँ कि फॉर्म में नहीं थे, लेकिन प्लेयर तो थे अच्छे टेस्ट मैचेस के, वापस आ सकते थे, लेकिन आपने चेंज कर लिया। मोहम्मद अब्बास इंग्लैंड में खेल रहे हैं, बहुत अच्छी बॉल बॉलिंग कर रहे हैं, यहाँ की कंडीशन के तो अच्छे बॉलर थे ना, यहाँ पे 130 पे करते रहते, टीम आउट कर देते, वो 800 विकेट्स हो गई हैं। यासिर शाह अनफिट थे, तो मेरा और आपका कसूर नहीं है, जिनके साथ खेलते हैं सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में थे उनका कसूर था। उसके बाद स्पिनर हमें मिला ही नहीं, ना फिंगर स्पिनर मिला ना रिस्ट स्पिनर मिला। तो ये सारी चीजें हैं जिसको हम अवॉइड नहीं कर सकते। ये बोलना कि यार वो खत्म हो गए थे, खत्म नहीं हुए थे, हमने डेलिबरेटली टेस्ट प्लेयर्स को खत्म किया, क्योंकि बात टेस्ट cricket की हो गई है। इनके मैच कितने खेलते हैं साल में, सात टेस्ट मैच खेलते हैं, और सारे वही प्लेयर बाहर हुए हैं जो कि एक फॉर्मेट खेलते थे टेस्ट मैच। ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं है, पुजारा को इंडिया में देख लें और रहाणे को इंडिया में देख लें, वहां पे भी सेम प्रॉब्लम है, स्ट्रगल कर रहे हैं हर, हर कंट्री।
लेकिन हमें अपनी स्ट्रेंथ पता होनी चाहिए, हमें अपनी स्ट्रेंथ पे खेलना चाहिए। फ्लैट एंड टर्निंग पिच पे हम खेलते, भले हार जाते हैं, लेकिन हम रन कर सकते थे वहाँ पे। सीमिंग पिच पे आगे पीछे हम थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, वो किया हमने। तो ये मुझे जो लगता है ये प्रॉब्लम नहीं है, ये मिस्टेक्स की है हमने, जिसकी वजह से टीम में चेंज आया। और इतनी जल्दी टेस्ट प्लेयर दो चार आठ टेस्ट मैच के, के बाद आप समझते हो कि वो उसी तरह से खेलेगा जैसे पचास टेस्ट वाला खेल रहा है, ऐसा मुमकिन है नहीं।
राशिद भाई, पहले काफी आपने अच्छे पॉइंट्स किए। पहले let's focus on Babar Azam first. कोई मेंटल इश्यूज है या कोई फॉर्म इश्यूज है, टेक्निकल इश्यूज? कितने 14 15 इनिंग्स हो गए, 15 ही किया उसने Test cricket में।
हाँ, मेंटली इश्यूज ज्यादा लगते हैं जब आप आउटसाइड प्रेशर होते हैं। आप देखें एशिया कप से देखें, एशिया कप से वर्ल्ड कप देखें, वहाँ उनको हटाया गया फोर्सफुली, उनसे रिजिग्नेशन किया, उन्होंने रिजाइन किया। अब वो मेंटली तौर पे मैं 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 ये समझता हूँ, हो सकता है लोग टेक्निकली भी देखते हैं, जब आप माइंड सही काम नहीं कर रहा होता या अंडर प्रेशर होता है तो जाहिर सी बात है आपकी नर्व भी सही से काम नहीं कर रही, तो वो रिलेट कर जाता है आपकी बैटिंग या बॉलिंग से। आपका बॉटम एंड टाइट हो गया या जो भी हो गया, हर बॉल को आप हार्ड खेलने लगते हैं। ये आप टेक्निकल कह सकते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ उनको थोड़ा फ्री होना पड़ेगा, उन, उनको अपने आप को बेहतर करना पड़ेगा, अपने आप को निकालना पड़ेगा captaincy के के जो जो झुंझुना दिया हुआ है ना, जो टॉय दिया हुआ है, उसे निकलना पड़ेगा। निकल जाए, सचिन तेंदुलकर निकले कैप्टन से, विराट कोहली निकले, उसके बाद उन्होंने बहुत रन किए। तो ये राइट टाइम है आ, Babar Azam का कि कैप्टन को बोलेंगे नहीं यार मुझे, मैं अहम तरीन प्लेयर हूँ इस वक्त पाकिस्तान Pakistan cricket टीम को मेरी ज़रूरत है। मैं नहीं समझता कि उनको टेक्निकल या टैक्टिकल कोई प्रॉब्लम है, उनका मेंटली प्रेशर इतना ज़्यादा हो गया है ना कि जिसकी वजह से उनसे परफॉर्म नहीं हो पा रहा। मैं होप करता हूँ यहाँ पे खेलें, वनडे कप जो हो रहा है चैंपियन, यहाँ पे खेलें, परफॉर्म करें, इंग्लैंड के खिलाफ करें, लेकिन कोशिश करें कि captaincy को थोड़ा दूर रखें, मिनिमम वन ईयर तो दूर रखें captaincy को।
स्पिनर्स के बारे में आपने कहा राशिद भाई, देखो माशा पाकिस्तान में हमेशा क्वालिटी स्पिनर्स रहे, wicket taking spinners in Test cricket specially. लेकिन अब देखो हम मिस्ट्री स्पिनर कह रहे अबरार अहमद को, तो कोई मिस्ट्री नहीं है राशिद भाई।
तो टर्निंग पिच देनी पड़ेगी आपको उनको, ऐसा नहीं है। देखिए हमारे यहाँ अब हम अपने प्लेयर्स की बात करते हैं, हमारे सक्सेसफुल बॉलर कौन कौन से रहे, मैं आखिर से बात करता हूँ। यासिर शाह हमारे रिस्ट स्पिनर रहे, बहुत कामयाब रहे, अच्छे रहे। फिर हम सईद अजमल फिंगर स्पिनर रहे, जुल्फिकार बाबर फिंगर स्पिनर रहे, रहमान फिंगर स्पिनर रहे, सकलैन मुश्ताक फिंगर। टेस्ट मैच में हमें फिंगर स्पिनर ज़्यादा चाहिए होते हैं अच्छे।
मुशी जब खेले तो उनके साथ वसीम भाई थे, वकार भाई थे एंड शोएब भाई थे, तो वो पेस थी, तो वो बहुत ही अच्छी अच्छा टाइम ले गए। दानिश कनेरिया के मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद आमिर का का टाइम निकला उनका। तो क्या उनकी गुगली रीड नहीं होती थी मुशी की या या दानिश की। उसके बाद उससे पहले आ जाए कादिर भाई, उनकी भी गुगली रीड नहीं होती थी। अब हम हमारे पास जितने स्पिनर आ रहे हैं वाइट बॉल से आ रहे हैं, तेज पुश कर रहे हैं और वो रीड हो रहे हैं। जितने भी आ रहे हैं, चाहे वो उसामा हो चाहे वो शादाब हो, रीड हो जाते हैं। रीड हो गए तो खत्म हो गए ना वाइट बॉल में। अब इनको हम कन्वर्ट कैसे करें? टेस्ट मैचेस में फर्स्ट क्लास खेलनी पड़ेगी। अब डिसाइड करना है बोर्ड को क्या कानून बनाना है, हमें रिक्वायरमेंट क्या है। आप जो फिटनेस की बात कर रहे हैं कि फिटनेस, उसको 90 केजी का वेट क्यों उठा रहे हो कि वो मैं तो नहीं उठा पाऊंगा 90 केजी का, तो इसका मतलब है कि मैं खेल नहीं सकता क्या पाकिस्तान की टीम से। मेरी स्ट्रेंथ, मेरी स्ट्रेच है, मेरे मेरी मेरी स्टेमिना है, मेरा कीपिंग का मैं बता रहा हूँ। तो बहुत सारे बॉलर्स का, विकेट कीपर्स का, बैट्समैन का डिफरेंट स्टाइल ऑफ प्ले होता है, उसमें ट्रेनिंग आप कराएं, फिटनेस लेवल कराएं। यही बात हो रही थी, पहले भी बात की थी मैंने इसके ऊपर। फिटनेस टेस्ट लेते हैं, उसमें फेल कर देते हैं। टेस्ट जो है ना, यूनुस से बात होती है, यूनुस खान से बात होती है, वो बोलता है ये जो टेस्ट ले रहे हैं ना, इसमें पास या फेल है। वो तो पास फेल नहीं है, ये गेज है, ये है कि पैमाना है कि यार कितनी फिटनेस है, कि कितनी मेहनत करेंगे तो कितने आगे जा सकते, कि दो महीने के बाद ये बेहतर हो जाएगा। आप उसको गायब ही कर रहे हो उस से। ये काम Pakistan cricket बोर्ड की मेडिकल स्टाफ का है, ट्रेनिंग स्टाफ का है, फिजियोथेरेपिस्ट का है। अगर इंजरी है तो इसको सही तरीके से इस्तेमाल करें। फिटनेस टेस्ट इसलिए नहीं लो कि किसको बाहर करना है, आपकी अप्रोच, आपकी सोच गलत है, जिसकी वजह से हमारे मोस्टली प्लेयर फिट भी अनफिट लगते हैं। तो ये एक चीज़ है और मेरे ख्याल से इसको बेहतर करना चाहिए और होप, उम्मीद तो करते हैं कि ये स्टाफ हमारा ठीक होगा।
Rashid भाई, coming on to the pace bowlers, देखो एक टेस्ट मैच के बाद निकाल दिया नसीम शाह और शाहीन शाह अफरीदी को, कहते कि रेस्ट कर रहे हैं, फिटनेस इश्यूज है। लेकिन हमारे pacers भी राशिद भाई देखो एक टाइम ऐसा था we were the leading pace bowlers in in Asia. अब देखो Bangladesh, श्रीलंका, इंडिया सब हमारे से आगे बढ़ गए है when it comes to pace bowlers.
Pace का मेरे ख्याल से Gym training बहुत ज़्यादा कर रहे हैं ये लोग। हमारे जितने भी pacers आ रहे हैं, अगर आप काफ़ी अरसे से आप Pakistan cricket को देख रहे हैं, शुरू में जब आए थे हसनैन की, यार हर कोई हम बोलते थे 150, शाहीन 150 और शिनवारी भी काफ़ी तेज है हमारे पास। जो हारिस रऊफ 150, नसीम शाह 150, हसन अली 145, ये मैं इनिशियल स्टेज की बात कर रहा हूँ। एहसानुल्लाह 150। तो हमने कहा कि यार बारह तेरह बॉलर्स हमारे पास है, डोमेस्टिक खेली नहीं इन्होंने, इंटरनेशनल थोड़ी बहुत खेली, ये अनफिट किधर हुए, ये पेस कहाँ पे कम हुई, ये आपको इनके जो ट्रेनिंग का मेथड है ना वो देखना पड़ेगा। अनफिट इतने नहीं हुए जितने ये ट्रेनिंग जिम में की ट्रेनिंग में अनफिट हुए। एंडरसन को देखा आपने, डोले तो नहीं है ना उसके, तो ब्रॉड को देखा आपने, सात सौ विकेट लगा, आठ सौ विकेट लगा। मैकग्रा को देखा, शॉन पोलाक को देखा, मोहम्मद आसिफ को देखा, डोले तो किसी के नहीं थे, किसी के डोले नहीं थे। ये कहाँ पे पेस गिर रही है? आपने देखा पूरा टेस्ट मैच देखे, पहला ये समझते हैं कि एक स्पेल और एक सेशन ही मैच है। खुर्रम शहजाद ने आउटस्टैंडिंग बॉलिंग की लास्ट टेस्ट पिंडी में, फर्स्ट सेशन, ठीक है, उसने बॉल की 140 क्लिक कर रहा था, उसने चार विकेट उड़ा दिए थे, दो मीर हमजा ने कर ली। लंच के बाद आते हैं, लेंथ भी चेंज हो गई, पेस भी चेंज हो गई, वो पेस डिक्रीज होती चली गई लास्ट सेशन तक। वो पार्टनरशिप देखे ना आप, ओवर में चार चार चौके खा रहे हैं, तो एक सेशन नहीं है ना एक स्पेल है टीम का। टेस्ट में जिताने के लिए 25 ओवर करने डे में आपको, अगर आपको जीतना है। खुर्रम शहजाद एक दफा फिर, क्योंकि फिटनेस लेवल में चेक करवा रहा हूँ आपको, सात सेकेंड इनिंग में सात ओवर किए होंगे उन्होंने, चार पहले पहले तीसरे दिन एंड पे, फिर आखिरी दिन तीन ओवर किए सिर्फ उन्होंने, उन्होंने बॉलिंग नहीं की, उनको एक ओवर ला के दिया, वन ट्वेंटी फाइव पे शुरू किया, वन ट्वेंटी नाइन पे एक विकेट लेके, जो कि लॉन्ग ऑफ मिड ऑफ पे मार के शान मसूद ने बड़ा अच्छा कैच किया था। तीन ओवर ही क्यों की है? उनसे बॉल ही नहीं हो रही। तो ये जो पहली इनिंग में वन फोर्टी कर रहा है, छह विकेट ले रहा है, अगली इनिंग में बॉल नहीं हो रही, वो फिट करार देके अभी खेलेंगे वो। और ये गलतियां हैं। अब मैं बोल रहा हूँ जिम में जा रहे हो आप, वेट उठा रहे हो, वेट उठवा रहे हो, इसको किसी से चेक तो करवा लो। बाहर से आप कोचेज लेके आते हो, बाहर से ट्रेनर लेके आ रहे हो, वो भी गलत करा रहे हैं पाकिस्तान। हर एक को एक तरह से ना लेके चले। मुझे थोड़ी सी थोड़ी सी प्लेयर्स की तरफ से भी इन्फो मिलती रहती है, बोर्ड की तरफ से जो लोग जानने वाले हैं इन्फो मिलती रहती है। वेट ट्रेनिंग करो, कोर की करो ना यार। अगर मैं विकेट कीपर हूँ, मैं अपनी हैमस्ट्रिंग को टाइट कर लूंगा तो मेरी मूवमेंट खत्म हो जाएगी। टाइट नहीं करना, आपको शोल्डर थोड़ी बनाना है।
अगर मैं बॉडी बिल्डर बन रहा हूँ, वेट ट्रेनिंग का मतलब है वेट उठा रहे हो, बॉडी बिल्डर बना रहे हो, ये फिटनेस लेवल सही करना है प्लेयर। मिसबाह उल को मैंने देखा, यूनुस खान को, ये भी वेट करते थे, ऐसा नहीं था। हफीज को देखा थोड़ा बहुत, और भी लोग करते थे। अभी बॉलर्स मेरे अनफिट क्यों हो रहे हैं मुझे नहीं समझ में आ रहा। Shaheen one of the best bowler दुनिया का हो गया था, नसीम शाह अभी नजर आ रहा है, खुर्रम, फिर आमिर जमाल को देखे वो फिट ही नहीं होके दे रहा ना। हमारे पास एहसान उल्लाह, हसनैन किधर गया? इसके सवालात हैं यार। आप जितना बड़ा टूर्नामेंट करा दो, एक करोड़ दे दो मेंटोर को, आपके अच्छे प्लेयर फिट ही नहीं है तो आप कैसे खेलोगे, क्या कर लोगे आप? आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, मुझे टीम में क्या चाहिए? अब यहाँ से परफॉर्मर लेके टेस्ट मैच में चले जाएंगे इंग्लैंड के, आपको रिक्वायरमेंट क्या है?
अरशद भाई, ये यही मेरा नेक्स्ट सवाल था, आपने मेंशन किया ये जो टूर्नामेंट अब कर रहे Champions Cup और मेंटर्स भी रखे हैं, काफी माशाल्लाह बड़े जबरदस्त सैलरीज मिल रही है मेंटर्स को, तो ये Champions Cup का आप बताएं कि is it a good idea है और ये मेंटर्स का की जरूरत है?
नहीं, cricket होगी, जितनी cricket होगी वो अच्छा है ना। cricket तो हो रही है, अच्छी करा रही है, करा रहे हैं ये लोग। क्या इसमें रिक्वायरमेंट क्या है ये मुझे नहीं पता। हम बोल रहे हैं कि हम फ्यूचर देख रहे हैं, डाटा आएगा प्लेयर्स का, अब हम प्लेयर ले लेंगे। फर्ज करेंगे कामरान गुलाम ने एक सेंचुरी कर दी, दो कर ली, तीन कर ली, क्या टीम में रिक्वायरमेंट है? मुझे ऑफ स्पिनर चाहिए बेस्ट, बेहतरीन, ठीक है, बेहतरीन। मोइन अली अभी रिटायर हो गए, मोइन अली से पहले ग्रेम स्वान थे। टेस्ट मैचेस की बात करूँ, सिक्सटी एट टेस्ट मैच उसके हैं, स्वान का मुझे नहीं पता कितने टेस्ट मैचेस हैं, अस्सी नब्बे होंगे। कंटिन्यूटी देखें, उसके बाद बशीर आ गया ना ऑफ स्पिनर, फिर फिर इनके पास एक और है लीच, आ, finger spinner है। टेस्ट मैच में finger spinner, अगर आपके पास लेग स्पिनर नहीं है अच्छा, इंडिया की तरफ जडेजा है और साथ में आपके अश्विन है, finger spinner. Nathan Lyon किधर है, finger spinner. आपको रिक्वायरमेंट है आपके पूरे सेटअप के अंदर, ये पूरा उठा के देख लीजिएगा, इस सेटअप के अंदर जो 125 प्लेयर लिए, इसमें ऑफ स्पिनर कितने हैं? आलियान महमूद एक आया था जो कि पाकिस्तान अंडर 19 खेला, पाकिस्तान ए खेला, पाकिस्तान इमर्जिंग खेला, फिर सकलैन के ज़माने में जब कोच थे उसको कैंप में लेके आए, इसको खिलाना है, वो आपका टूर्नामेंट ही नहीं खेल रहा है क्योंकि वो आपके कंप्यूटर में नहीं आया। बेन स्टोक्स के कंप्यूटर में बशीर आ गया था, वो उसने उठाया, चलो भाई रेहान को भी उठा लो उसको भी उठा लो, क्योंकि वो फ्यूचर देख रहे हैं, दोनों टीम के साथ आ रहे हैं, लीच के साथ, जहां टर्निंग विकेट हमने बनाई तीनों खेल जाएंगे, बेन स्टोक्स के साथ एक फास्ट बॉलर खेलेगा। उसने आपको टीम जो बना के लेके आ रहे हैं पहले ही आपको बता दिया कि हम कैसे खेलने के लिए आ रहे हैं। तो ये टूर्नामेंट की बात की है आपने, हमारी रिक्वायरमेंट क्या है? मैं फिंगर स्पिनर का बार बार इसलिए कि टेस्ट मैच तीन है, हम कब तक आउट करवाएंगे अबरार से। अबरार के पार्टनर ही नहीं है ना। आपने ग्रीन विकेट पे छोड़ दिया उसको, जाओ ग्रीन विकेट पे, या तो उसको और ज्यादा बॉलिंग करवाएं वन डे टी ट्वेंटी में, वहां सक्सेसफुल हो जाएगा। हर एक का माइंड चला गया, हम खेलने चले जाए। अब मुझे ये आप चेक करके बताएं, डेढ़ सौ में से कितने एक ऑफ स्पिनर हैं जो हमें टेस्ट मैच में बॉलिंग करके दे सकते हैं, जो इस सेटअप के अंदर, इस पांच टीम के, इन पांच टीम के अंदर खेल रहे हैं।
Rashid भाई, शान मसूद के आ, के बात करते हैं। First five test matches, lost all five, next three against England. काफी टफ सीरीज है वो भी, काफी प्रेशर होगा। लेकिन आपने कहा था कि बहुत ही चेंजेस भी नहीं अच्छे होते, लेकिन प्रेशर होगा अब शान पर एज कैप्टन।
ओ, बहुत ज्यादा प्रेशर आ गया, दबाव में, प्रेशर में बैटिंग नहीं हो रही। वो कप्तानी भी, बैटिंग करते हुए भी कप्तानी कर रहे हैं माइंड में। कभी कभार मेरे कीपिंग में हुआ है ऐसा, ऐसा नहीं हुआ। लॉर्ड्स पे मैच हो रहा था, शोएब अख्तर बॉलिंग कर रहे, ट्रेस्कॉथिक बैटिंग कर रहे थे, तो बारिश थोड़ी सी हुई तो मैं फील्ड सेट करके आके रॉन्ग प्लेस पे आके खड़ा हो गया। माइंड में चल रहा था, प्रेशर था। शोएब ने की बॉल एज लगी, ठक करके कैच मेरा निकल गया, मैच लॉस कर गया उसकी वजह से, मेरी मिस्टेक से। तो ये कितनी, उस जमाने में इतना सोशल मीडिया किसी ने पिक भी नहीं किया, ये तो मैं बता रहा हूँ ना, बार बार बता रहा हूँ कि वो कप्तानी के प्रेशर से मैं राइट प्लेस पे नहीं खड़ा हुआ। मैं पांच छह कदम अगर आगे हो गए, शोएब को रिवर्स पे पकड़ना नॉट इजी। वो कैच इजी था, टाइमिंग खराब हो गया। इनके ऊपर कितना प्रेशर होता होगा, शान मसूद हो या Babar Azam. हमारे cricket बोर्ड इतने इजी समझता है, इसको कप्तान बना दो, इसको मत बनाओ। कप्तान जैसे होता है, कप्तानी तो बढ़ गई सबकी, वाकई में बढ़ गई। कप्तान नहीं चाहिए अब पाकिस्तान। पाकिस्तान को जो प्रॉब्लम चल रही है उसमें लीडर चाहिए, चाहे वो इमरान खान टाइप का हो या वसीम अकरम टाइप का हो या वो किसी की तरह का भी हो, जावेद मियांदाद, लीडर थे ना ये लोग साथ। हमें लीडर चाहिए, अब इस टीम को इकट्ठा करने के लिए लीडर चाहिए। हर एक की डायरेक्शन डिफरेंट है। अब शान मसूद की बात आप कर रहे हैं यार, बहुत उम्मीदें अभी भी हैं शान मसूद से, लेकिन उसने गेम को चेंज करके अपने आप को चेंज कर लिया। डोमेस्टिक डिफरेंट है, जिस तरह से इंग्लैंड में परफॉर्म किया, जिस तरह पाकिस्तान में परफॉर्म किया, वो शायद इंटरनेशनल cricket में वो अभी तक परफॉर्म नहीं कर पाए। उसका प्रेशर लेके चल रहे हैं। जिस टीम का कप्तान अंडर प्रेशर हो, अपनी बैटिंग की वजह से, अपनी captaincy की वजह से, बाकी प्लेयर ऑटोमेटिकली ड्रेसिंग रूम में अंडर प्रेशर आ जाए।
ये सॉल्व पीसीबी को करना है कि आया शान को एज ए कैप्टन कंटिन्यू करना है, पीछे इमाम उल हक परफॉर्म करते हुए आए, वो ड्रॉप हुए, पहले शान ड्रॉप हुए थे, इमाम उल हक खेले थे, ईच इनिंग सौ करते थे। सो मेनी रॉन्ग डिसीजंस हुए हैं within one one and half year, जिसके कॉस्ट पाकिस्तान टीम कर रही है। तो शान मसूद मुझे नहीं पता कि वो कप्तान रखेंगे या नहीं रखेंगे, लेकिन अंडर प्रेशर है बहुत ज़्यादा।
राशिद भाई, फाइनल पॉइंट, पीसीबी काफी आइडियाज इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, काफी सजेशंस आ रहे हैं, काफी चेंजेस कर रहे हैं। आप होपफुल है राशिद भाई Pakistan cricket के लिए कि ये जो चेंजेस है सक्सेसफुल होगी या हम लोगों को we'll have to take more rough results before positive happens, Rashid भाई?
cricket है या स्पिन बॉलिंग है ना, cricket या फिशिंग या या ऑफ स्पिन बॉलिंग या ये पेशेंस का नाम है, ये सेटअप सेटअप है। ये आपने कोई चीज कर रहे हैं ना कि यार मैं शान मसूद को कप्तान ला रहा हूँ, तो पांच टेस्ट के लिए तो नहीं लेके आया था ना, मैं fifteen twenty twenty five test matches के लिए लेके आया था। अगर आप हटा रहे हैं तो पिछले वालों की गलती थी सिलेक्शन, ठीक है ना। जब फिशिंग करते हैं आप रॉड डाल देते हैं अंदर, जब फिश लगेगी तो पकड़ूंगा। हम बार बार फिश निकाल रहे हैं कि आई नहीं आई, लगने तो दो उसको, लगने ही नहीं दे रहे हम। ऑफ स्पिनर बॉल कर रहा है, हर बॉल पे विकेट लेने जाता है, हर बॉल पे छक्का लगेगा उसको टी ट्वेंटी बॉलर को। लेकिन अच्छा ऑफ स्पिनर सेटअप करता है, तीन चार पांच ओवर कर जाता है, वहीं से वहीं से एक बाहर निकालेगा वो, वहां पे सेटअप करके बॉल करता है। तो cricket पेशेंस का नाम है, रुक तो जाओ। क्या राइट डिसीजन था बाबर को हटाना, क्या राइट डिसीजन था शाहीन को लाना, क्या राइट डिसीजन था शाहीन को हटाना, क्या राइट डिसीजन था शान को कप्तान। यहीं पे Pakistan cricket घूम रही है और यही गलत डिसीजन थे जिसका खुमियाजा पूरे Pakistan cricket अभी भुगत रही है।
लेकिन राशिद भाई, आप होपफुल है कि ये जो नेगेटिव टाइम और अब जो नेगेटिविटी और डिसअपॉइंटमेंट है ये ये चेंज हो जाएगी?
चेंज हो सकती है। देखें, हम होपफुल रहते हैं, जो बात कर रहे हैं हमने जो हो गया गलतियां हुई हमने निशानदेही की है, हम सोल्यूशन भी बता रहे हैं कि थोड़ा पेशेंस करो। अगर शान को बना दिया ना फिर मीडिया को छोड़ दो, फिर आप शान के ऊपर जाओ तो पूरी सपोर्ट करो, शान आप कैप्टन है, ठीक है ना, हमारी सपोर्ट आपके साथ। फिर आप दस मैच का और का इंतजार कर लें, दस हारने का, इतना पेशेंस नहीं है किसी में।
आप वेट करो ना हारने का। इंग्लैंड कब हारा? इंग्लैंड दो टेस्ट चैंपियनशिप में बाहर हो गया है। सबसे पहले बाहर होने वाली टीम इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज होती है। लेकिन क्या है, उन्होंने अपना गेम नहीं छोड़ा, वो वैसे ही खेल रहे हैं। उनको उन, उनको नुकसान हुआ है, बेसबॉल से उनको नुकसान हो रहा है, लेकिन ब्रांड वो लेके आना चाह रहे हैं। सबसे इफेक्टिव टीम पाकिस्तान के बाद जो वो इंग्लैंड है। पूरा वनडे का टूर्नामेंट हार गए बच्चों की तरह इंडिया में। होप थी कि टी ट्वेंटी जीत जाएंगे वेस्ट इंडीज, नहीं जीती। क्या उन्होंने अपना स्टाइल छोड़ दिया, गेम छोड़ दिया? नहीं छोड़ा ना उन्होंने, वो खेल रहे हैं उसी तरह। वो दो साल बाद साबित करेंगे यार हम फेलियर हुआ हमारा, लेकिन हमने अपना गेम नहीं छोड़ा, खेल रहे हैं हम। इंडिया में फ्लॉप हुए वो। तो क्या आप फॉलो करें या इंग्लैंड को फॉलो कर रहे हैं? उनका जो स्टाइल है खेलने का वो कर रहे हैं, उनकी सिलेक्शन में मेरिट है, वो करें आप। कप्तान ओली पॉप को भी बनाया उन्होंने, बेन स्टोक्स को भी बनाया, कौन अच्छा है वो डिसाइड कर रहे हैं अपने आप को। मोइन अली और आदिल चले गए तो दो दूसरे स्पिनर लेके आ रहे हैं, लॉन्ग टर्म देख रहे हैं। तो हम भी तो देखें कुछ, हमारे पास स्पिनर ही नहीं। नोमान को हम छोड़ दिया कहीं पे, हमने हमने साजिद को छोड़ दिया, जैसे भी थे यार, आपके सिस्टम का हिस्सा थे वो। सात आउट उसने किए, जैसे भी किए, आपके पास थे वो। तो हम लोग मेरे ख्याल से जल्दी कर रहे हैं, वेट करें आप, होपफुल होना चाहिए। वकार आए, अभी इतने सारे लोग आए, बैठ के सर जोड़ के देखें करना क्या है आपको। लेकिन आपने फ्री हैंड दे दिया उनको, उन्होंने अपनी टीम बना ली ये जो खेल रही है। उनको कोचिंग स्टाफ उठा के देख लें, एक ही इलाके के जहाँ के वो लोग हैं वहीं के बारे में अपने टैलेंट को मेरिट को तो रखा ही नहीं। Saeed Anwar junior very good player, batsman, मेरा बड़ा पसंदीदा प्लेयर, वो स्पिन बॉलिंग कोच अरशद खान की जगह कैसे बन सकता है? नीयत खराब हो गई।
Rashid भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम का।
तो इसी thank you,
Thank you very much for your thoughts and opinions. Always very interesting to hear your views. Uh, folks, thank you very much for watching. That was the former Pakistan great and former Pakistan captain uh, Rashid Latif with his views on Pakistan cricket. Thank you very much, Rashid bhai.
thank you Sajid भाई, थैंक यू।